Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, आज की 5 मिनट सीरीज में आपके साथ डिस्कशन करना एक इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में जो कि है हमारे IDBI Bank से जुड़ी हुई। IDBI Bank का जिक्र हम करते हैं जब भी हमारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बारे में हम पढ़ते हैं, और बैंकिंग और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का जो हमारा यूनिट है UGC NET Commerce के लिए, उसके लिए तो स्पेसिफिकली रेलेवेंट रहने वाला ये वाला आपका अपडेट। तो IDBI Bank के अंदर होने वाली है जी Disinvestment। पूरी जानकारी लेते हैं इसके बारे में इस लेक्चर के अंदर। आइए अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो my dear friends, आगे बढ़ने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में भी बता देते हैं। तो Paper 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए हमारे पास है मिनी कॉम्बो पैक और complete course. Paper 2 commerce और मैनेजमेंट के लिए हमारे पास है free unit snapshot notes, unit wise explain past papers, practical units का कोर्स, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीरीज और Paper 2 का कंप्लीट कोर्स। Paper 1 और Paper 2 दोनों का कोर्स आप एक साथ भी परचेज कर सकते हैं एट अ डिस्काउंटेड प्राइस। तो my dear friends, हमारी जो गवर्नमेंट है उसने एक प्रपोजल क्लियर किया है जिसमें बताया गया कि IDBI Bank जो है उसके अंदर स्ट्रेटेजिक Disinvestment कर दी जाएगी। देखो IDBI जो है अभी इसका स्टेक गवर्नमेंट के पास है, बट अब गवर्नमेंट क्या कर रही है, स्ट्रेटेजिक Disinvestment करने वाली है, यानी कि इसका स्टेक जो है किसी दूसरी पार्टी को और हो सकता है किसी प्राइवेट प्लेयर को यहाँ पे दे दिया जाए। तो ये प्रपोजल जो है अप्रूव किया हमारी cabinet committee on economic affairs ने, और इस कमेटी के चेयरमैन हमारे खुद प्राइम मिनिस्टर जो हैं मोदी जी वो हैं। It involves the sale of a majority stake in the bank. तो हमारे IDBI Bank का जो मेजॉरिटी स्टेक है अभी गवर्नमेंट के पास है और LIC के पास है, अब वो बिक जाने वाला है अलोंग विद मैनेजमेंट कंट्रोल। तो शेयर भी बिक जाएँगे और उसकी मैनेजमेंट का जो कंट्रोल है वो भी यहाँ पे ट्रांसफर हो जाने वाला है। देखो प्रेजेंट सिनेरियो की अगर बात करें तो IDBI Bank के दो हमारे शेयर होल्डर हैं, दो मुख्य शेयर होल्डर हैं, एक तो है जी यूनियन गवर्नमेंट और एक है LIC। यूनियन गवर्नमेंट के पास अराउंड 45% शेयर्स हैं और हमारी LIC के पास लगभग 49% शेयर्स हैं। IDBI Bank के दोनों का स्टेक मिला दें तो 94% के अराउंड इनके पास स्टेक है। LIC करंटली IDBI Bank का प्रमोटर है और इसी के पास है जी IDBI Bank का मैनेजमेंट कंट्रोल। 2019 में हमारी जो गवर्नमेंट है उसने जो कंट्रोल था वो LIC को ट्रांसफर कर दिया था। अब ये जो कंट्रोल है, ये जो होल्डिंग है वो यहाँ पे अब जाने वाली है। कितनी होल्डिंग जाएगी, कितना कंट्रोल दिया जाएगा, अभी ये एग्जैक्ट चीजें जो हैं अभी डिसाइड की जाएँगी और हमें बाद में पता चल जाएँगी। फिलहाल तो प्रपोजल जो है उसको मंजूरी मिल चुकी है।
तो आइए जल्दी से IDBI Bank के बारे में कुछ दो चार इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं। देखो आईडीबीआई जो बना था तो इसकी फुल फॉर्म थी industrial development bank of India. तो नाम से पता चल रहा है हमारी इंडस्ट्रीज की डेवलपमेंट के लिए, उनको लॉन्ग टर्म फाइनेंस प्रोवाइड करवाने के लिए इस बैंक को बनाया गया था। 1964 में इसे बनाया गया था as a wholly owned subsidiary of RBI, यानी कि आरबीआई का पूरा कंट्रोल था आईडीबीआई के ऊपर, और इसके हेडक्वार्टर जो थे वो मुंबई में थे। 1976 तक तो आरबीआई की सब्सिडरी ही रहा, 1976 तो तक तो आरबीआई के नीचे ही आता रहा आईडीबीआई, बट 1976 में कंट्रोल आपका चेंज हो गया। 1976 में आरबीआई से हटकर आपका जो कंट्रोल था वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ चला गया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास इसका कंट्रोल आ गया। और जैसा कि अभी हमने जाना, अभी कुछ सालों पहले ही 2019 में हमारी जो गवर्नमेंट है उसने एलआईसी को इसका मेजॉरिटी स्टेक दे दिया, और अब ये जो स्टेक है वो और ज्यादा कम होने वाला है। तो यहाँ पे होने वाली है जी Disinvestment या फिर स्ट्रेटेजिक Disinvestment. देखो Disinvestment का मतलब है कि सरकार का जो स्टेक है पब्लिक एंटरप्राइजेस में उसे सरकार बेचने वाली है, सरकार के जो शेयर्स हैं पब्लिक कंपनीज में उसे सरकार बेचने वाली है। और स्ट्रेटेजिक Disinvestment का स्पेसिफिकली मतलब है कि शेयर्स बेचने के साथ साथ हमारा जो मैनेजमेंट कंट्रोल है वो, वो भी यहाँ पे ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब इस कंटेक्स्ट में हमारे पास जो नोडल एजेंसी है, नोडल डिपार्टमेंट है, जो कि स्ट्रेटेजिक सेल है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स की, पीएसयूज की, उनके लिए जो नोडल डिपार्टमेंट है उसका नाम भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। ये डिपार्टमेंट है जी DIPAM, department of investment and public asset management. तो यहाँ पे my dear friends हमारे पास एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आपने सॉल्व करना है और अपने आंसर्स को कमेंट्स के थ्रू हमारे साथ जरूर से शेयर करना है। तो thank you my dear friends, ये था आज का हमारा एक छोटा सा डिस्कशन। उम्मीद करते हैं जो बातें आज आपके साथ डिस्कस करी वो आपको समझ में आई हैं। अगर आपको आज का डिस्कशन पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे Subscribe करना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करना। Thank you friends, bye bye and take care.